हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ऐसे ही कुछ ज़बरदस्त tips शेयर करूँगी जिससे हमारे रोज़ के मेहनत वाला काम एकदम से चुटकियों में हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ ये छोटे छोटे tips आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए tips हम देख लेते हैं। पहला जो tips है फ्रेंड, हमारे घर में इस तरह का जो पेन हम यूज़ करते हैं ना, इसका जो इंक ख़त्म हो जाते हैं तो हम क्या करते हैं, पेन को फेंक देते हैं डस्टबिन में। लेकिन इसका जो ढक्कन है ना, बहुत ही कम के आने वाला है फ्रेंड, क्योंकि हमारा बहुत सारा पैसे का भी बचत होने वाला है। तो जब भी हम पेन को फेंके, ढक्कन को ना रख दीजिएगा। तो कैसे यूज़ करेंगे हम, जब भी कपड़े इस तरह से डोरी में सुखाते हैं ना, हम क्लॉथ क्लिप लगा देते हैं, कपड़े गिरता नहीं है। लेकिन हमारे घर में अगर ज़्यादा कपड़े हैं, क्लॉथ क्लिप कम है, तो आप इस तरह से ढक्कन का भी यूज़ कर सकते हैं पेन का। देखिए हवा चल रहा है फिर भी हमारा जो कपड़ा है ना नहीं गिर रहा है। तो है ना कमाल का tips, आपको क्लॉथ क्लिप खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगला जो tips है फ्रेंड, कई बार होता है क्या, हमारा मिर्च नींबू बहुत सारे खरीद कर लेकर आते हैं, हम पाँच छः दिन रखने के बाद ही सूखने शुरू हो जाते हैं या सड़ने शुरू हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। नींबू का तो रस ही ख़त्म हो जाते हैं, सूख जाते हैं। तो हमारे घर में जो इस तरह का कांच का कोई जार है या बॉल है, आप ले लीजिए। मैंने यहाँ पर कांच का एक जार ले लिया है। इसके अंदर आप इस तरह का जो हरा वाला सब्जी होते हैं ना, हरे सब्जी, अब मैंने यहाँ पर देखिए मिर्च ले लिया है, नींबू को ले लिया है। इस तरह से अगर हम कांच के जार में फ्रिज में रख देंगे ना, तो ये पंद्रह बीस दिन के लिए एकदम से फ्रेश रहेगा, ताज़ा रहेगा, एक भी सब्जी आपका सूखेगा नहीं। जब भी ज़रूरत होगा आसानी से आप यहाँ से निकाल कर यूज़ कर पाएंगे। अगला जो tips है फ्रेंड, मैंने यहाँ पर ले लिया है पाउडर। कोई भी आप बढ़िया सेंट वाला पाउडर लीजिएगा। फिर हमारे घर में जो साबुन होता है ना, खुशबूदार साबुन, मैं ग्रेटर की मदद से इस तरह से ग्रेट करके ले रही हूँ। साबुन और पाउडर को क्या करेंगे, अच्छे तरीके से ना हमें दोनों चीज़ों को मिलाना पड़ेगा इस तरह से। फिर इन दोनों चीज़ को हम क्या करेंगे, हमारे घर में जो इस तरह का आइसक्रीम का डिब्बा आते हैं ना, मैंने ले लिया है। इसके अंदर साबुन और जो पाउडर का मिश्रण डालने के बाद एक नेप्थोलिन की गोली और एक खुशबूदार थोड़ा सा शैम्पू मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। सारे चीज़ हमारा डालना हो गया है। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा पेपर इस तरह से मैं ले रही हूँ। आप चाहे तो न्यू यहाँ पर टिश्यू पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं गार्डर की मदद से। इस तरह से बंद करने के बाद थोड़ा सा छेद कर लेंगे इस तरह से चारों साइड से, क्योंकि इसका खुशबू आसानी से बाहर आएगा। कहाँ पर यूज़ करेंगे? हमारे घर में जो टॉयलेट होता है ना, कई बार होता है क्या बाथरूम एक ही दो दिन में क्लीन करने के बाद बदबू आने लगता है। कई लोग तो ओडोनल यूज़ करते हैं, लेकिन सबके पास नहीं होता है और बहुत ही महंगा होता है। इस तरह से एक बर्तन आप रख दीजिएगा इस मिश्रण का, देखिएगा सारे जो बदबू है ना आसानी से चला जाएगा। ज़रूर अप्लाई करके आप भी देख सकते हैं। अगला जो tips है, अगर हमारे घर में इस तरह का जो जले हुए कढ़ाई हो क्लीन करने जाए तो बहुत समय लगता है, मेहनत करने की ज़रूरत पड़ता है। तो न्यूज़पेपर तो हमारे सभी के घर में होता है। अगर आपके भी कढ़ाई जल गया है तो इस टिप का ज़रूर यूज़ कीजिएगा। थोड़ा सा न्यूज़पेपर इस तरह से छोटे छोटे करके मैं जले हुए कढ़ाई के ऊपर डाल दिए हैं और इसमें एक चम्मच के करीब बेकिंग सोडा, हल्का गुनगुना गर्म पानी, गर्म पानी ही यूज़ कीजिएगा। इससे आपका जले हुए बर्तन दो तीन मिनटों में ही क्लीन हो जाएगा। अच्छे तरीके से जले हुए जगह पर न्यूज़पेपर को रख दिए थे पाँच मिनट के लिए। फिर एक चम्मच की मदद से पाँच मिनट बाद इस तरह से घिस रही हूँ। देखिए कितना बढ़िया तरीके से क्लीन हो रहा है। इस तरह से अगर करेंगे ना नाइन्टी परसेंट क्लीन ये पेपर जो न्यूज़पेपर लिए थे ना, न्यूज़पेपर ही क्लीन कर देगा। देखिए एकदम से क्लीन हो गया और थोड़ा सा हिस्सा जो बाकी है ना वो भी एकदम से क्लीन हो जाएगा, समय नहीं लगेगा। दस सेकंड के भी आपका समय नहीं लगेगा फ्रेंड। मैं नॉर्मल कॉस्बाइट से आपको इस तरह से घिस कर दिखा रही हूँ। देखिए एकदम से साफ हो गया है ना, आप पानी से क्लीन करके दिखा रही हूँ। तो ज़रूर ये tips आप भी अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अगला tips देख लेते हैं। डालिया तो हम सभी लोग ही खाते हैं, लेकिन डालिया का एक बढ़िया रेसिपी बताने वाली हूँ जो बहुत ही अच्छा लगता है, कम तेल में आप बना सकते हैं। अच्छे तरीके से क्या करेंगे, डालियों को पानी की मदद से धो लेंगे। फिर दो चम्मच के करीब खट्टा दही डालिया के अंदर देकर हमें अच्छे तरीके से मिलाना होगा। पाँच मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। पाँच मिनट बाद डलिया नरम हो गया है। आप क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर ले लिया है एक मिक्सर जार के अंदर डालिया को हम डाल रहे हैं और उस कटोरी को धोकर थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे तरीके से पीस लेंगे। देखिए बढ़िया तरीके से पीस पेस्ट लिया है। अब क्या करेंगे, इसके अंदर थोड़ा सा नमक डालकर अच्छे तरीके से डालिया के साथ हमें मिक्स मिक्स करना पड़ेगा। फिर देखिए फ्रेंड, मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई रखकर एक चम्मच के करीब सरसों का तेल में सरसों दाना डाल दिया है, थोड़ा सा लहसुन बारीक कटे हुए डाल दिए हैं और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है यहाँ पर करी पत्ता। मैंने सूखा हुआ करी पत्ते डाले थे। इस मिश्रण को हम इस डालिए के बैटर में डालकर अच्छे तरीके से मिला लेंगे। फिर हमारे घर में जो इस तरह का इडली बनाने का चीज़ होता है ना, उसके अंदर एक चम्मच के करीब हम ये डालिया का बैटर इस तरह से डाल देंगे। फिर ढक्कन की मदद से पाँच मिनट के लिए गैस का फ्लेम मीडियम करके ढक दिए थे। देखिए कितना बढ़िया तरीके से फूल गया है। आप इस तरह से नाश्ता अगर ब्रेकफास्ट में खाएंगे ना, बहुत ही अच्छा लगेगा। कम कम तेल में आपका ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। चटनी बनाने के लिए कढ़ाई में तेल डालकर लहसुन, मैंने यहाँ पर मिर्च, करी पत्ता, सरसों डालकर चना दाल डालकर इसके थोड़ा सा मूंगफली डालकर अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है। ठंडा करने के बाद मिक्सर जार में इसको सारे चीज़ों को डाल रही हूँ। इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा खट्टा दही और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। बढ़िया तरीके से पीस लेंगे। देखिए हमारा बढ़िया तरीके से चटनी बनकर तैयार हो गया है। आप चाहे तो ये चटनी डोसे के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। मैं बहुत सारे बनाकर रख देती हूँ फ्रिज में। तो ज़रूर एक ब्रेकफास्ट आप बनाकर खाइएगा, एकदम से इडली जैसा लगता है और कम तेल में बन जाएगा, खाने में भी अच्छा लगता है, शरीर के लिए भी अच्छा। तो चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। जब भी हम मछली मीट वगैरह धोते हैं, काटते हैं, कई बार हाथों से ना बैड स्मेल आने लगता है। बार बार अगर साबुन से हाथ धोते हैं, हाथ भी रूखा सूखा हो जाते हैं। तो क्या करें जो हमारे हाथों से बैड स्मेल भी चला जाए। नींबू तो हम सभी लोग ही खाते हैं फ्रेंड, मैं यहाँ पर नींबू लेने की बात नहीं कर रही हूँ। नींबू खाने के बाद जो छिलके होते हैं ना, हम इसको फेंक देते हैं, लेकिन आप छिलकों के ना फ्रिज में रख दीजिएगा, जब भी ज़रूरत होगा नींबू का छिलका यूज़ कीजिएगा। मछली मीट वगैरह धोने के बाद अगर नींबू को छिलके को इस तरह से हाथों में आप स्क्रब कर लीजिएगा, इससे जो हाथों में गंदगी है वो भी चला जाएगा, नाखूनों में जो गंदगी है वो चला जाएगा, हाथों से बैड स्मेल रिमूव हो जाएगा, हाथ भी आपका नरम रहेगा, कोमल रहेगा और क्लीन रहेगा। है ना बढ़िया tips. साबुन से बार बार हाथ धोने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। अगला जो tips है फ्रेंड, स्केल को लेकर। इस तरह का जो स्केल हम लेकर आते हैं मार्केट से, बच्चे लोग को देते हैं, इसका जो छोटे छोटे नंबर लिखा होते हैं ना, कुछ दिन यूज़ करने के बाद ये नंबर जो है मिट जाते हैं। तो क्या करें, जब भी आप नए लेकर आए मार्केट से तब भी ये काम करना पड़ेगा फ्रेंड, तभी अच्छा रहेगा, बहुत साल यूज़ कर पाएंगे। हमारे घर में जो सेलो टेप होता है ना, इस तरह से नंबर वाला पार्ट पे आप सेलो टेप इस तरह से लगा दीजिएगा। इससे क्या होगा, आपका नंबर नहीं मिटेगा, बहुत दिन तक आप स्केल का यूज़ कर पाएंगे। अगला जो tips है फ्रेंड, दूध तो हम सभी लोग ही खाते हैं, लेकिन गर्मियों में चींटी इतना ज़्यादा बढ़ जाते हैं ना, जब भी हम दूध का बर्तन रखते हैं या खाने का कुछ चीज़ रखते हैं, उस जगह पर देखा जाता है चींटी घूमने लगता है, खाने में आ जाते हैं। तो आप क्या करेंगे, एक बर्तन में पानी ले लीजिएगा, फिर उसके ऊपर अगर दूध बर्तन या कोई भी मीठा चीज़ खाने का बर्तन जो चींटी लगने का खतरा है रख दीजिएगा, चींटी नहीं लगेगा।
अगला जो tips है फ्रेंड, आपने कभी कंघी के अंदर इस तरह से पॉलीथीन फंसाया है? क्यों हम कंघी के अंदर पॉलीथीन को फंसाएंगे? इस तरह का जो सब्जी के पॉलीथीन हमारे घर में आते हैं ना फ्रेंड, मैंने वही वाला पॉलीथीन ले लिया है। कैंची की मदद से मैं छोटे-छोटे करके पॉलीथीन को काट रही हूँ। आप चाहे तो इस तरह से काट कर बहुत सारे रख सकते हैं, जब ज़रूरत होगा यूज़ करेंगे। तो कंघी में हम इसको कैसे यूज़ करेंगे फ्रेंड, चलिए देख लेते हैं। बाकी हिस्सा मैं रख रही हूँ। तो कंघी हमारा कितना बड़ा है उस हिसाब से देखकर, अगर ज़्यादा बड़ा है पॉलीथीन तो इस तरह से काट कर छोटा कर लीजिएगा। कंघी का जो एक एक जो पार्ट है ना, उसके अंदर इस तरह से पॉलीथीन आप अंदर डाल दीजिएगा। इससे ना हमारा बहुत ही बढ़िया एक समस्या जो है समाधान होने वाला है। चलिए कैसे देख लेते हैं। जब भी हम घर पर बैठे बेड के ऊपर बैठकर कंघी करते हैं ना, जब बाल गिरते हैं फ्रेंड, कई बार होता है क्या, घर में फ्लोर में इधर उधर गिरते हैं, डाइनिंग टेबल में चला जाता है, खाने में भी बाल चला जाता है, जो बहुत ही दिक्कत होती है, घर भी गंदा हो जाते हैं। कई बार ऑयल लगाने के बाद हमारे कंघी एकदम से ऑयल चिपचिपा हो जाता है। अगर आप घर में बेड के ऊपर बैठे कंघी करें ना, इस तरह से पॉलीथीन लगा लीजिएगा, जो बाल आपका गिरेगा ना वो इधर उधर नहीं गिरेगा, कंघी पर ही रहेगा। देख सकते हैं कंघी पर मेरा कितना सारे बाल है, ये उधर उधर नहीं गिरा है। कई बार पंखे चलाकर भी हम कंघी करते हैं, इस टिप का यूज़ कीजिएगा, डायरेक्ट डस्टबिन में हम इस बाल को, पॉलीथीन को फेल फेंक पाएंगे।